आज हम लाए हैं Mango लवर्स के लिए बहुत ही मज़ेदार सा वीडियो। इस वीडियो को देखने के बाद आप पूरे साल आम को एंजॉय कर सकते हैं और बिल्कुल भी आप इसे मिस नहीं करेंगे। बहुत ही मज़ेदार सा इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो ये आपके लिए रहेगा। तो सबसे पहले हम अच्छी क्वालिटी के बढ़िया वाले आम ले लेंगे। मैंने आज यहाँ पे केसर आम लिए हैं, मेरे फेवरेट आम है अल्फेंसो, हापुस और केसर। तो मेरे घर में ये दो तरह के आम बहुत ज़्यादा आते हैं, तो मैंने इन्हें वॉश कर लिया है। उसके बाद में हम इन्हें छिलके निकाल लेंगे और इन्हें फाइनली चॉप करेंगे। तो आपकी सिटी में कौन से आम फेमस हैं और आपके फेवरेट आम कौन से हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। किस सिटी से आप इस आम के वीडियो को देख रहे हैं वह भी हमें जरूर बताएं। इस तरह से देखिए हमने आम को छील लेना है। आप देख रहे हैं आम कितना फ्रेश है। तो इसी तरह के अच्छी क्वालिटी वाले आप आम लेंगे तो आप इन्हें इजीली साल भर स्टोर कर सकते हैं और आपको एकदम परफेक्ट टेस्ट मिलेगा। बहुत ही अमेजिंग सा सिंपल सा वीडियो है जो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो मैं वीडियो में आपको बताऊंगी कि मैं क्यों इस तरह से आम को स्टोर करके रखती हूँ और वो मेरे काफ़ी काम भी आता है। तो इस तरह से छील लेने के बाद में इन्हें हमें रफली चॉप कर लेना है। तो फ्रेंड्स, जब भी मैं आम को इस तरह से स्टोर करती हूँ तो उसके बाद में जब कभी आपको आम से बनी हुई चीज़ों का मन करता है खाने का तो आप उसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। साथ ही जब बच्चे साथ में नहीं रहते हैं, और ज़रूरी नहीं है कि बच्चे आम के सीज़न में ही आपके पास में आए, यानी हॉस्टल वगैरह रहते हैं, पढ़ने के लिए बाहर जाते हैं, तब आप उनकी चॉइस पर, उनकी डिमांड पर इस तरह से आम से बनी चीज़ें उन्हें बनाकर दे सकते हैं। बच्चे बड़े खुश होते हैं और आपको भी बड़ा अच्छा लगता है कि हमने उनकी फेवरेट चीज़ें बिना सीज़न के भी उन्हें बनाकर खिला दी हैं। तो मेरे कुछ सिंपल से रीज़न थे, इसी कारण वो ही ऑनेस्टली मैंने रीज़न आपको बता दिए हैं। इस तरह से मैं आम को स्टोर करके रखती हूँ। देखिए इस तरह से मैंने आम को कट कर लिया है। तो जितने भी आम आपको चाहिए उतने स्टोर कर सकते हैं। दो किलो, चार किलो, पाँच किलो, जितने भी आपको आम चाहिए। मेरे करीब ये एक किलो के करीब आम थे, तो मैं आज आपको उसी से आपको ये वीडियो बनाना बताऊंगी। अब आम को मैंने चॉप कर लिया। अब आप कोई भी फूड ग्रेड का अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक का डिब्बा लें ताकि हम इसे साल भर स्टोर कर सकें। इसलिए मैंने स्टील के डिब्बे लिए हैं, लेकिन सॉरी प्लास्टिक के डिब्बे लिए हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी के लें ताकि आपका जो फूड ग्रेड होगा आपका फूड खराब नहीं होगा और काफ़ी फ्रेश और हाइजीनिक भी रहेगा। तो इस तरह से मैं यहाँ पे क्वालिटी वाले डिब्बे यूज़ करती हूँ। तो जो डिब्बा आपको चाहिए वह ले सकते हैं, या फिर आप इस तरह से सिंपल मिलने वाले जिपलॉक बैग का भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो आपके पास अवेलेबल हो उनका आप इस्तेमाल करें और उसके अंदर ये बारीक कटे हुए हम आम के पीसेस को डाल देंगे और इन्हें सिंपली हम फ्रीज़र सेक्शन में जहाँ पे हम आइसक्रीम जमाते हैं उस जगह रख देंगे। तो ये आम साल भर ख़राब नहीं होते हैं। बिलीव मी, बहुत हेल्पफुल और बहुत ही बढ़िया इंटरेस्टिंग वीडियो है। मैं हर साल इस स्टेप को ज़रूर करती हूँ और कुछ आम को स्टोर करके रखती हूँ और जब मन चाहे आम से बनी चीज़ों को हम मज़े ले सकते हैं। इस तरह से देखिए आपको जितना आम चाहिए उतना इस तरह से हम फ्रीज़र सेक्शन में रख के आराम से साल भर स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। और सेम मैंने इसी तरह से कुछ आम को मैंने यहाँ पे इस तरह से पाउच में अभी भर लिया है।
अच्छे से लॉक लगा दें और उसके बाद में इसे रख दें। अब आप यहाँ पे चाहें तो इसको सेकंड तरीके से भी अपना सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे इसे प्यूरी फॉर्म में भी स्टोर करती हूँ। तो जो आपकी मर्जी है उसे आप यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। लेकिन मेरा एक टिप है कि आप इन्हें छोटे-छोटे डिब्बों में स्टोर करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जितना आम आपको चाहिए उतना आप निकालें, बाकी का फ्रीज़र में ही रहने दें। इससे क्या होगा कि आम का बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और उससे की फ्रेशनेस एकदम बराबर बरकरार रहेगी। तो मैं हमेशा छोटे-छोटे से पाउच या डिब्बों में भर के रखती हूँ ताकि जितनी ज़रूरत है उतना ही हम इसको निकाल सकें। तो मैंने आम के पेस्ट को पीस लिया है। उसके बाद में इस तरह से मेरे पास में सिलिकॉन मोल्ड है, मैं उस ये चॉकलेट बनाने वाला सिलिकॉन मोल्ड जो इजीली मिल जाता है। आप कोई भी छोटी कटोरी जो डिब्बे आते हैं प्लास्टिक के, उनमें भी आप इन्हें स्टोर कर सकते हैं। स्टील के बर्तनों में इन्हें आप स्टोर कर सकते हैं। इस तरह से आप भर लीजिए। उसके बाद में मैंने अच्छे से भर लेने के बाद में इसकी जो एयर है वो निकाल देंगे ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए। उसके बाद में इसे फ्रीज़र सेक्शन में रख देंगे। करीब तीन से चार घंटे में आराम से सेट हो जाता है। उसके बाद में हम यहाँ पे इसको आपको बताएंगे कि कैसे स्टोर करना है। तो अभी देखिए अच्छे से सेट हो चुकी है। उसके बाद में हम इसे Demould कर लेंगे। तो इस तरह से क्या होता है कि प्यूरी फॉर्म में एक एक क्यूब को आप यहाँ पे स्टोर करेंगे तो जब भी आपको जैसे एक रेसिपी के लिए आपको चार या पाँच क्यूब चाहिए तो आप इजीली चार पाँच क्यूब निकालें तो बाकी का वापस से फ्रीज़र में रख देंगे तो यूज़ करना भी ईजी हो जाता है और हमारे बाकी के जो आम हैं वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। जितना कम आप इसे रूम टेम्परेचर पर लाएंगे उतना ही ये फ्रेश रहेगा। तो इस तरह से हमारे आम के क्यूब्स तैयार हैं। अब आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर दें और उसके बाद में आप इसे फ्रीज़र सेक्शन में रख दें। तो इस तरह से आपका ये आम साल भर के लिए स्टोर रहेगा। बिलीव मी, बहुत ही बढ़िया हेल्पफुल वीडियो है, आप इसे जरूर ट्राई कीजिए। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं। इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए हमें फॉलो करें। Thank you.